नमस्कार दोस्तों, माता रानी की जय हो। आप सभी का स्वागत है हमारे इस शो में, जिसमें हम आपके लिए समय-समय पर अनेक प्रकार के totke लाते रहते हैं। हम कई बार किसी को पहली बार देखकर भी उसकी ओर आकर्षित हो जाते हैं और हम कितना भी चाहें हम अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल ही नहीं कर पाते, बल्कि फीलिंग्स हमें कंट्रोल करती हैं। हम चाहें कितना भी कोशिश करें उसे भूलने की, उसे दूर जाने की, लेकिन हमारी फीलिंग्स, हमारी भावनाएं हमें उसकी ओर खींचती हैं, हमारी भूख प्यास को खत्म कर देती हैं और हम सारा दिन उन्हीं के ख्यालों में खोए रहते हैं। कुछ भी कर लें पर किसी भी काम में मन नहीं लगता है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं इस विधि को, जिससे आप अपने प्यार को बहुत ही आसानी से पा सकते हैं। हम रोज आपको बताते हैं कि कैसे आप अपने जीवन में प्रेम भर सकते हैं, आपकी पारिवारिक जो लाइफ है उसमें आप रोमांस भर सकते हैं, उसको बैलेंस कर सकते हैं। हम आपको बताते हैं कि वो कौन से उपाय हैं जिन्हें करके आप अपना मनचाहा प्यार और जीवन साथी पा सकते हैं। कैसे आप किसी रूठे हुए व्यक्ति को मना सकते हैं, कैसे उसे अपने करीब ला सकते हैं। क्योंकि देखिए, जहां पर प्यार है वहां छोटी-मोटी लड़ाई तो चलती ही रहती है। ये एक कॉमन सी बात है, लेकिन अगर कोई आपसे बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाए और आपसे बात करना ही बंद कर दे तो मन में बहुत कष्ट होता है। आपको इसी कष्ट से बचाने के लिए आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप हल्दी से अपने प्यार को पा सकते हैं, अपने प्यार को जीवन भर के लिए अपना बना सकते हैं और अपने जीवन को कंप्लीट कर सकते हैं। इस विधि के लिए आपको एक कटोरी में हल्दी और एक कागज और एक लाल पेन चाहिए। इन चीज़ों के प्रभाव से आपके जीवन में प्रेम बढ़ेगा, आपके जीवन में वो आनंद, वो वैभव, वो सुकून प्राप्त होगा जिसे आप पाना चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना गवाते हुए मैं आज इस विधि को आपको बताती हूँ। आपको बुधवार के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करके एक पीले रंग के कपड़े में बैठ जाना है। आप जिस कपड़े पर बैठे उसके चारों कोने पर आपको लाल पेन से नमः लिखना है। इसके बाद आपको इसी लाल पेन से एक छोटे से कागज पर एक मंत्र लिखना है। ये मंत्र है ओम श्री श्री धू धू अमुक सर्व मोहयंतु स्वाहा पिसे। आमुक की जगह आपको उस व्यक्ति का नाम लिखना है जिस पर आप ये विधि करना चाहते हैं। एक कटोरी में हल्दी लें, फिर सात बार मंत्र पढ़ते हुए एक एक चुटकी हल्दी अलग करते जाएं। फिर इस चुटकी हल्दी को जिसे आप कंट्रोल में करना चाहते हैं उसके घर के बाहर फेंक दें।
यह विधि थोड़ी लंबी है, लेकिन जब आप इसे सही से पूरा कर लेंगे तो आपको इसका परिणाम भी बहुत जल्दी मिलने लगेगा। मैं आशा करती हूँ आप इस विधि के सभी चरण सही से समझ गए होंगे। अगर आपको जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या है जिसे आप हल नहीं कर पा रहे हैं, तो आप हमें स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर कॉल करें या व्हाट्सएप द्वारा गुरु माता जी से संपर्क कर सकते हैं। आज का वीडियो इतना ही, फिलहाल दीजिए इजाजत। नमस्कार।